नाउ स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन को देखिए 2015 में आया था, कह रहा है truck covers a distance of 150 kilometre at a certain average speed and then covers another 200 kilometer at average speed which is 20 kilometer per hour more than the first speed. If the truck covers the total distance in 5 hours, find the first speed of the truck. सुनो ध्यान से क्या चल रहा है क्वेश्चन में। देखो ट्रक ने क्या किया बच्चों, ध्यान से चेक करना, ये ट्रक है, ठीक है, तो ट्रक स्टार्टिंग के 150 किलोमीटर, ध्यान से चेक करना बच्चों, स्टार्टिंग के 150 किलोमीटर, यानी कि मान लो ए से चला ट्रक और कहां आ गया बी पे, सुन लेना ध्यान से पहले, ठीक। स्टार्टिंग के 150 किलोमीटर हैं ये, मान लो भाई, मानने में क्या जाता है, ठीक। तो ये क्या है, स्टार्टिंग के 150 किलोमीटर, ठीक। तो जब स्टार्टिंग के 150 किलोमीटर जब ट्रक चलता है ए से बी, तो कितनी स्पीड से पड़-, चलता है, क्वेश्चन पढ़िए, हाँ एक्स स्पीड से चलेगा, पढ़ लो। A truck covers a distance of a 150 kilometre at a certain average speed, तो वो जो सर्टेन एवरेज स्पीड है वो कौन सी है, मान लो एक्स किलोमीटर पर आ रहे हैं, यानी कि यहां से यहां जब चलता है तो उसकी स्पीड कितनी होती है, एक्स किलोमीटर पर आवर होती है, ठीक, ओके। अब सुनो, अब आगे पढ़ो, कह रहा है एंड, एंड का मतलब एज वेल एज, अभी आगे भी कुछ हो रहा है उसको भी पढ़ना है क्या, एंड देन, ध्यान दीजिएगा बच्चों क्या कहता है, and then covers another 200 kilometre at the average speed which is 20 kilometre per hour more than the first speed. मतलब समझो, अब अनदर दूसरा 200 किलोमीटर है, यानी कि 150 किलोमीटर चलने के बाद 200 किलोमीटर और चलता है, ठीक। तो अब ये 200 किलोमीटर और चलता है, ध्यान से चलना, सपोज, सपोज बी से, बी से सी, अब ये बी से सी चलता है, ध्यान सुनो, तो ये बी से सी जो है बच्चों वो एक तरीके से आपको कितना दिया है, 200 किलोमीटर, 200 किलोमीटर, ठीक है। तो ये नेक्स्ट 200 किलोमीटर का जो डिस्टेंस है, सुन लो, ये कितनी स्पीड से चलता है, बहुत ध्यान से सुनना, ये कितनी स्पीड से चलता है, क्वेश्चन पढ़ो, कह रहा है then cover 200 kilometre at an average speed which is 20 kilometre per hour more than the first speed, यानी कि पहले उसकी जितनी स्पीड थी ना, कितनी थी एक्स, ये तुमने माना है, उससे 20 इंक्रीज कर दो, ठीक। तो अब इसकी स्पीड कितनी हो जाएगी, एक्स में 20 ऐड कर दीजिए, यानी कि एक्स प्लस 20 किलोमीटर पर आवर आया। अब सुनो, अब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन उसने क्या बोला है, if the truck covers the total distance in 5 hour, मतलब टोटल का मतलब यहां ए से लेके सी तक, ठीक। तो ए से लेके सी तक टोटल डिस्टेंस कवर करने में उसने टाइम कितना लगाया, 5 घंटे का। मतलब समझो, मतलब समझो बच्चों, time from A to C, time from A to C, ये टोटल टाइम है, कितना दिया हुआ है बताइए, 5 आवर्स, सही है, ये बात समझ में रहो। यहां से चली ट्रक, हम्म, यहां पहुंच गई, ठीक। तो टोटल टाइम कितना लगा, 5 घंटे का। अब सुनो, बना लो इक्वेशन, कैसे सर, सुनो सर, एक बात बताओ, ध्यान से चेक करना बच्चों, ए से बी जाने में कुछ टाइम लगा होगा, पहले तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, क्या फॉर्मूला होता है आपका, speed is equals to डिस्टेंस अपॉन टाइम, ये तो पूरी दुनिया को पता है। टाइम इधर आएगा तो स्पीड इधर आएगी, यानी कि अगर आपको टाइम निकालना हो तो कैसे निकालते हैं? डिस्टेंस अपॉन स्पीड से। यस और नो? अब मुझे ये बताओ कि ए से बी तक जाने में कुछ ना कुछ समय लगा होगा, तो सपोज ए से बी तक जो ना जाने में समय लगा उसको आपने बोला टी ए बी, ठीक, time from A to B, A से बी तक जाने में जो समय लगा उसको टी ए बी आपने बोला। अब टाइम कैसे निकालते हो बताओ? डिस्टेंस अपॉन स्पीड से। अब मुझे जरा ये बताओ, अगर आप टाइम ए से बी तक का निकाल रहे हो तो डिस्टेंस कौन सी लोगे? ए से बी तक की, और स्पीड भी कौन से लोगे? ए से बी तक की, तो डिस्टेंस ए से बी तक, भाई चेक कर लो ना, time from A to B formula क्या लगेगा? Distance upon speed. Okay, so distance कितना है? 150 क्या किलोमीटर, और डिवाइडेड बाय स्पीड कितनी है? ए से बी वो एक्स किलोमीटर पर आवर से जाता है, एक्स किलोमीटर पर आवर से जाता है। अब सुन लो ध्यान से, सुन लो, ये आर ऊपर चला जाएगा, यस सर, तो कितना आएगा बताओ? यहां से आएगा 150 बाय एक्स, है ना, आर चला गया ऊपर, ये वाला किलोमीटर और नीचे ये वाला किलोमीटर, आर चला गया ऊपर, मल्टीप्लाई करेगा, आ, किलोमीटर से किलोमीटर कटेगा। बस मैं आपको ये दिखाना चाहता था, टाइम आपका आर में आ जाएगा, कितना? 150 बाय एक्स आर। तो सुन लो, time from A to B बच्चों, ए से बी जाने का जो समय है वो कितना है? 150 बाय एक्स आर, एच का मतलब आर, चलो पूरा लिख देता हूं, ठीक है। ए से बी जाने का जो बच्चों समय है वो कितना है? 150 बटे एक्स आर, ठीक। अब सुनो, इसी तरीके से क्या आप बी से सी तक जाने का समय निकाल सकते हो? क्योंकि आपको बी से सी का डिस्टेंस पता है और बी से सी तक की स्पीड पता है, एक्स के टर्म्स में पता है, कोई बात नहीं। So time from B to C बच्चों, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस कितनी है? 200 अपॉन में स्पीड कितनी है? एक्स प्लस ट्वेंटी, और टाइम जो भी आएगा वो इसी तरीके से आएगा, आर ऊपर जाएगा, किलोमीटर से किलोमीटर कटेगा तो आर में आ जाएगा। ये लो, ठीक। अब एक बात बताओ, एक बात बताओ, ए से बी तक का समय इतना और बी से सी तक का समय इतना, दोनों को ऐड कर दोगे तो किसके इक्वल आना चाहिए? भाई यहां से यहां तक जाने में कुछ समय लगा और यहां से यहां तक जाने में कुछ समय लगा, तो टोटल समय कितना लगा? दोनों को ऐड करोगे और टोटल समय कितना दिया है क्वेश्चन में? ए से सी तक का 5, <clears throat> यानी कि इसको इसमें ऐड करेंगे और 5 के इक्वल रख देंगे। आया कि नहीं आया बताइए, यस और नो? हाँ, कहने का मतलब ये है बच्चों कि टी ए बी, यहां पे मैं सॉल्व कर रहा हूं, जरा ध्यान से चेक कर लेना। देखो टी ए बी, ए से बी जाने का समय यानी कि स्टार्टिंग 150 किलोमीटर जाने का समय, प्लस टी बी सी यानी कि time from B to C, B से सी जाने का समय बराबर टी टोटल, टी टोटल का मतलब ए से सी, ए से सी, ओके। तो टी ए बी की जगह बच्चों कितना रखेंगे आप लोग? 150 बाई एक्स, तो टी ए बी की जगह 150 बाई एक्स, ठीक, और प्लस टी बी सी की जगह कितना रखोगे बताओ? 200, 200 अपॉन टी बी सी की जगह 200 अपॉन एक्स प्लस 20, इसको ब्रैकेट में कर लो, is equals to T A C, total time कितना है? टोटल टाइम है 5 घंटे, तो इज इक्वल्स टू 5। बस ये आपकी इक्वेशन है, इसको आप सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए इसको नेक्स्ट पेज पे अब हम सॉल्व कर लेते हैं, ओके, इसको नेक्स्ट पेज पे हम सॉल्व कर लेते हैं। चलिए, तो क्या है इक्वेशन आपकी?
150 अपॉन में x और प्लस 200 अपॉन में कितना है, x प्लस ट्वेंटी है ना, x plus twenty is equals to five. मेरी बात ध्यान से सुनना, ध्यान से, ध्यान से देखो, यहाँ पे ब्रैकेट लगाओ, फाइव कॉमन ले लो। जैसे ही तुम फाइव कॉमन लोगे क्या बचेगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होता है, थ्री और ये जीरो बचेगा यहाँ, अपॉन में एक्स और प्लस यहाँ से फाइव कॉमन लोगे, फाइव फोर ज़ा कितना होता है ट्वेंटी और जीरो ये लो, और अपॉन में x plus twenty is equals to five. अब सुनो, ये जो फाइव है ये पूरे ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कर रहा है, तो उधर जाएगा तो डिवाइड करेगा, यानी कि आ जाएगा नेक्स्ट स्टेप में thirty upon x plus forty upon x plus twenty is equals to ये वाला फाइव और ये वाला फाइव आके इधर डिवाइड कर देगा। ओके नाउ अब देखो फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव वन ज़ा फाइव, यानी कि उधर बचेगा वन अपॉन वन। चाहो तो आप वन भी लिख सकते हो, चाहो तो आप वन अपॉन वन लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। और लेफ्ट हैंड साइड आप एलसीएम एलसीएम लेके इसको सॉल्व कर लोगे, तो कैसे करोगे ध्यान से चेक करो। डिनोमिनेटर दोनों मल्टीप्लाई हो जाएँगे, यानी कि x into x plus twenty. Okay अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, ये जाएगा इधर मल्टीप्लाई करेगा, यानी कि thirty in the bracket x plus twenty है ना, और ये वाला प्लस हम कॉपी कर लेंगे, फिर एक्स इंटू फोर्टी यानी कि कितना हो जाएगा फोर्टी एक्स और इज इक्वल्स टू में वन अपॉन वन, ये लीजिए वन अपॉन वन, सही है। जानबूझ के मैं वन अपॉन वन लिख रहा हूँ, आप चाहो तो वन भी लिख सकते हो भाई, कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब इसको सॉल्व करो, थर्टी इंटू एक्स कितना होता है thirty x, so thirty x और प्लस थर्टी इंटू ट्वेंटी बच्चों बच्चों कितना होता है सिक्स हंड्रेड और प्लस फोर्टी एक्स, ये लीजिए, और अपॉन में students x into x x square होता है आपका, और plus x into twenty twenty x होता है, सही है। Okay now is equals to में बच्चों one upon one. Now students ध्यान दें, thirty x plus forty x seventy x, तो ये हो गया सेवेंटी एक्स और प्लस दो सौ प्लस छः सौ है ना, सिक्स हंड्रेड अपॉन में बच्चों कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर और plus twenty x is equals to में वन अपॉन वन, सही है। अब इसको करोगे ब्रैकेट में बंद, इसको करोगे ब्रैकेट में बंद, करोगे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, मतलब x square plus twenty x into one, तो ये इधर मल्टीप्लाई होगा, यानी कि x square plus twenty x into one is equals to, और ये इधर होगा यानी कि वन इंटू, अगर आप चाहते तो इसको इससे पहले करके लेफ्ट में लिख लेते, बट एक्स स्क्वायर वाला टर्म लेफ्ट में आना चाहिए, इसलिए इसको करके पहले यहाँ पर लिखा हमने, ठीक है ना। तो वन इंटू दिस ब्रैकेट, तो सेवेंटी एक्स और प्लस सिक्स हंड्रेड। चलो सॉल्व करोगे, देखो वन अंदर मल्टीप्लाई करेगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इतना ही आ जाएगा, one into x square x square और plus one into twenty x twenty x is equals to one करेगा तो इतना ही आ जाएगा, यानी कि सेवेंटी एक्स और प्लस सिक्स हंड्रेड, ये लो।
ओके, अब ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, ये वाला प्लस सेवेंटी इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस सेवेंटी, तो twenty minus seventy minus fifty, तो x square minus fifty x, और सुनो प्लस सिक्स हंड्रेड लेफ्ट में आएगा तो हो जाएगा माइनस छः सौ इज इक्वल्स टू जीरो। ये लीजिए, ये बन गई आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसको सॉल्व कर लेंगे, एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, एक्स की दो वैल्यूज आएंगी, पॉजिटिव वाली ले लेंगे, नेगेटिव वाली रिजेक्ट करेंगे क्योंकि स्पीड नेगेटिव नहीं होती है। और उसने हमसे कौन सी स्पीड पूछी थी, पढ़ लो question, find the first speed. First speed का मतलब यहां से यहां तक वाली स्पीड, यानी कि एक्स की वैल्यू पूछी है। ओके, अगर वो बोलता फाइंड बोथ द स्पीड तो एक्स की वैल्यू निकाल कर जो पॉजिटिव होता उसको ले लेते, तो फर्स्ट एवरेज स्पीड आ जाती ए से बी, यानी कि 150 किलोमीटर स्टार्टिंग वाले उसकी स्पीड आ जाती, और अगर नेक्स्ट स्पीड हमसे पूछता तो एक्स प्लस ट्वेंटी कर देते तो नेक्स्ट 200 किलोमीटर की स्पीड आ जाती। अभी स्टार्टिंग की पूछी तो बस हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे। चलिए इस इक्वेशन को हम नेक्स्ट पेज पे सॉल्व करेंगे। इक्वेशन क्या है हमारे पास, x square minus fifty x और minus six hundred is equals to zero. क्या यही है, चेक कर लो। यस, अब इसको यहां मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा, माइनस छः सौ इंटू एक्स स्क्वायर माइनस छः सौ एक्स स्क्वायर। अब बताओ माइनस पचास एक्स को ऐसे दो पार्ट्स में स्प्लिट करना है, बहुत आसान है भाई ये तो, चेक कर लो कितना हो जाएगा यहां से, बताइए, ये इजी है, बताइए कितना हो जाएगा। माइनस फिफ्टी एक्स को ऐसे दो पार्ट्स में स्प्लिट करोगे, एडिशन पर माइनस पचास आ जाए और मल्टीप्लिकेशन पर माइनस छः सौ आ जाए, कर सकते हो बताओ? नहीं हो पा रहा है तो उसके प्राइम फैक्टर कर लो 600 के और रीअरेंजमेंट करो, ये आएगा 300, फिर ये आएगा 150, सही है, और फिर ये आ जाएगा कितना आपका पचहत्तर, सेवेंटी फाइव, और फिर यहां से करोगे थ्री टू ज़ा फाइव ज़ा, है ना, और फिर यहां से आ जाएगा कितना आपका दो दूनी चार दूनी आठ तिक चौबीस, नहीं ऐसा तो नहीं आएगा, ठीक है, पाँच से पाँच पचम पच्चीस और पाँच का पाँच, ठीक है, करिए रीअरेंजमेंट यहाँ से, कितना हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन और टेन इंटू फिफ्टी, है ना, हो रहा है क्या, फाइव फाइव ज़ा फाइव टू ज़ा ten into three thirty thirty और yes
Sir five into three into two into two कीजिए sir.
yes five into three into two into two, ये लीजिए यहाँ से, ओके, साठ और दस, ठीक है, तो इन सबको इन्होंने एक साथ ले लिया, इसको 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 एक साथ ले लिया, यानी कि five into three into two into two को एक साथ ले लिया इन्होंने, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टू जा थर्टी और कितना आ गया सिक्सटी, बिल्कुल सही, और बचा पाँच और दो, यानी कि पाँच दूना दस, साठ और माइनस पचास, है ना, यानी कि माइनस का साठ और प्लस का पचास, तो माइनस का साठ एक्स और प्लस का दस एक्स, पचास नहीं दस, है ना, चेक कर लो, माइनस सिक्सटी और प्लस टेन माइनस फिफ्टी होता है और मल्टीप्लाई करोगे तो minus sixty into ten x, तो कितना आ जाएगा माइनस का छह सौ एक्स स्क्वायर, सही है।
ओके नो तो यहाँ से हो जाएगा एक्स स्क्वायर और माइनस पचास एक्स की जगह माइनस सिक्सटी एक्स और प्लस टेन एक्स और minus six hundred is equals to zero. इन दोनों में से कॉमन लेंगे एक्स तो आ जाएगा एक्स माइनस सिक्सटी और प्लस इन दोनों में से कॉमन लोगे टेन तो आ जाएगा एक्स माइनस कितना हो जाएगा भाई sixty is equals to zero. Okay now यहाँ ब्रैकेट लगाएँगे और ये फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड टर्म है, यहाँ से एक्स माइनस सिक्सटी कॉमन ले लोगे कितना आ जाएगा फर्स्ट टर्म में एक्स और plus ten is equals to zero. अब एक बार एक्स माइनस सिक्सटी को जीरो रखोगे, ठीक, और एक बार एक्स प्लस टेन को जीरो रखोगे तो यहाँ से तो x is equals to minus ten आ जाएगा, तो ये वैल्यू रिजेक्ट हो जाएगी क्योंकि स्पीड नेगेटिव नहीं होती, इसको नहीं ले सकते हो, माइनस टेन नहीं ले सकते हो। तो यहाँ से एक्स बराबर कितना आ जाएगा plus sixty kilometre per hour. Okay so answer क्या है, its first speed is sixty kilometre per hour, यही आपका आंसर है। ओके कर लीजिए।